गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आज हम परमानेंट टिश्यूज़ पढ़ेंगे। जैसा कि पिछले वीडियो में मैंने आपको परमानेंट टिश्यूज़ का एक टाइप बताया था, पैरेन्काइमा। आज हम Collenchyma के बारे में पढ़ेंगे। Collenchyma सेल्स जो हैं वह लिविंग सेल्स होते हैं, वैक्यूलेटेड होते हैं, मतलब वैक्यूल्स इसमें पाए जाते हैं और कई बार क्लोरोप्लास्ट भी इसमें पाया जाता है। लेकिन इसका जो डिस्टिंक्टिव फीचर है जिससे कि आप पहचानते हैं कि यह Collenchyma है, वह है इसकी थिकनिंग जो कि अनइवन होती है, जो कि एक समान सेल के अंदर चारों तरफ एक समान नहीं होती है। जैसा कि आप इस डायग्राम में भी देख सकते हैं कि आपको यह थिकनिंग दिखाई दे रही है। देखिए ये जो black black dark dark portion आपको जो दिखाई दे रहा है, ये एक तरीके से थिकनिंग है जो कि अनइवन है। अनइवन से मतलब है कि जो कॉर्नर्स हैं, ये कॉर्नर्स हैं जहाँ पे आपको थिकनिंग ज़्यादा दिखाई दे रही है। थिकनिंग तो पूरे सेल में ही होगी, लेकिन जो कॉर्नर्स हैं वो ज़्यादा थिकन्ड हैं और बजाय कि दूसरी वॉल्स के। यहाँ पर जो डिपोजिशन है वह आप मान सकते हैं कि कॉर्नर्स पे ज़्यादा कन्फाइंड होता है या ज़्यादा अच्छे से आपको दिखाई देता है। अब थिकनिंग जो है वह किस, अ, किस चीज़ की बनी हुई है, थिकनिंग कैसी होती है, तो थिकनिंग की अगर हम बात करते हैं तो आप देखेंगे वॉल्स जो हैं वह पैक्टिन मटेरियल और हेमी सेल्यूलोज का बना हुआ होता है। प्रोटीन और सेल्यूलोज भी इसमें पाया जाता है। तो जो, अ, हेमी सेल्यूलोज सेल्यूलोज है, ये बेसिकली पैक्टिन है, ये आपका पॉलीसेक्राइड है जो कि वॉल बनाने में हेल्प करता है। और अगर हम हेमी सेल्यूलोज की बात करते हैं तो इसमें जाइलिन, मैनिन ये सब्सटेंस है जो कि प्लांट की रिजिडिटी को बढ़ाता है, लचीलेपन को बढ़ाता है, जो कि आप, आप फंक्शन में पढ़ेंगे, Collenchyma का फंक्शन जो मैं आपको बताऊंगी, तब आप देखेंगे कि प्लांट Collenchyma की हेल्प से रिजिड हो जाता है या, अ, लचीला हो जाता है, स्ट्रेचेबल हो जाता है। अब बात करते हैं लोकेशन की, कि प्लांट जो है यहाँ पे आपका वह, अ, उसके अंदर Collenchyma कहाँ पर लोकेटेड है, कहाँ पर स्थित है। आप अगर, अ, डायग्राम देखें या आप थोड़ा सा, अ, सोच के देखें कि कहाँ आपको Collenchyma दिखाई देता है, तो अभी ये चीज़ हम देखेंगे इसमें कि प्लांट के अंदर जितने भी हर्बेशियस प्लांट हैं, हर्ब्स जो हैं, उनके स्टेम के अंदर, पिटियोल में, उनकी लीव्स में, इवन जो फ्लोरल पार्ट्स हैं, फ्लावर के जो पार्ट्स हैं, और फ्रूट में, फल में, इन सभी में Collenchyma पाया जाता है। और अगर डाइकॉट स्टेम हम देखते हैं तो डाइकॉट स्टेम में आप देख सकते हो कि डाइकॉट स्टेम के अंदर इपिडर्मिस जो लेयर है, मतलब ये जो फर्स्ट लेयर है यहाँ पे इपिडर्मिस, इस इपिडर्मिस के नीचे वाली जो लेयर है, ये सेकेंड लेयर आप देख रहे हैं, ये वाली लेयर जिसको कि हम हाइपोडर्मिस कहते हैं, ये टू लेयर्ड स्ट्रक्चर है हाइपोडर्मिस का। ये टू लेयर्ड जो स्ट्रक्चर है, आप देखिए इसमें बीच बीच में जो सेल के मार्जिन्स हैं उनके अंदर आपको थिकनिंग दिखाई देगी। तो यह बेसिकली Collenchyma सेल से ही बने हुए होते हैं। ये हाइपोडर्मिस जो है Collenchyma सेल से बनी हुई होती है। अब बात करते हैं कि ये कहाँ नहीं पाई जाती। तो हाइपोडर्मिस जो एरिया है ये Collenchyma से बना हुआ है, जो कि डाइकॉट स्टेम में मैंने आपको बताया पाया जाता है। लेकिन अगर आप मोनोकॉट स्टेम की बात करते हैं तो मोनोकॉट में यह नहीं पाया जाता, मोनोकॉट में, और रूट्स में भी Collenchyma सेल्स नहीं पाए जाते। अब आते हैं टाइप्स ऑफ Collenchyma. अभी तक तो हमने पढ़ा Collenchyma सेल्स किस प्रकार के होते हैं, वह कहाँ स्थित होते हैं, और अब हम देखेंगे कि किस किस प्रकार के होते हैं, क्या प्रकार है उनका। तो बेसिकली वह तीन प्रकार के होते हैं। पहला है एंगुलर, दूसरा है लैमिलर और तीसरा है लैक्यूनर। आइए सबसे पहले हम देखते हैं एंगुलर टाइप ऑफ Collenchyma. जो इसकी खासियत है, इसकी जो विशेषता है, वह आपको बताया Collenchyma सेल की विशेषता ही यही है कि उसके अंदर थिकनिंग पाई जाती है। अब यह थिकनिंग जो है वह अलग-अलग प्रकार से पाई जा सकती है। उसी को आधार मानते हुए Collenchyma के तीन प्रकार बताए गए हैं, जिसमें से हम पहला प्रकार दिख रहे हैं एंगुलर Collenchyma. एंगुलर Collenchyma में जो मटेरियल डिपॉजिटेड है वॉल्स के अंदर, वह बेसिकली एंगल्स पे ही डिपॉजिट है या कॉर्नर्स पे ही डिपॉजिटेड है। अगर आप इसमें देखते भी हैं चित्र के अंदर तो आप देखेंगे कि हर एक कॉर्नर पे, ये देखिए ये जो कॉर्नर है, अगर हम एक पर्टिकुलर सेल देखते हैं तो इनके कॉर्नर्स के ऊपर थिकनिंग आपको ज़्यादा दिखाई देती है, ज़्यादा परतें जो है वह जमी हुई है, थिकनिंग ज़्यादा है, मटीरियल जो है वहाँ ज़्यादा लगा हुआ है। तो इस तरीके का अगर Collenchyma आपको दिखाई दे रहा है, जो कि most common type of Collenchyma है, जब भी आप Collenchyma सेल्स बनाते हैं तो मोस्टली आपके दिमाग में क्या आता है कि थिकनिंग जो पार्ट है वह थिकनिंग आपका वॉल्स में जो, जो सेल है उसके कॉर्नर पे आपको ज़्यादा दिखाई देता है। तो यही है एंगुलर Collenchyma और एग्जाम्पल है इसका petioles of Cucurbita. Cucurbita family के जितने भी मेंबर्स हैं उनमें आपको पेटियोल जो होता है, जहाँ से लीफ जुड़ी हुई होती है स्टेम से, उस हिस्से के अंदर आपको यह दिखाई देता है। इवन बीटा जो प्लांट है उसमें भी आपको यह, यह एंगुलर Collenchyma नज़र आता है। नेक्स्ट अब हम आ जाते हैं लैमिलर Collenchyma पे।
लैमिलर Collenchyma जो है दूसरा प्रकार है Collenchyma का, और इसमें जो थिकनिंग मटेरियल है, थिकनिंग इसमें भी देखिए आप पाई जाती है, लेकिन आपको इसमें ऐसा प्रतीत हो रहा होगा कि जैसे सेल्स जो हैं वह रोज़ के अंदर अरेंज हो गए हैं। और ऐसा क्यों हो रहा है? क्योंकि इसमें जो थिकनिंग है वह आप देखेंगे कि टेंजेंटियल वॉल में थिकनिंग ज़्यादा होती है बजाय कि रेडियल वॉल के। तो रेडियल वॉल जो हैं ये वाली वॉल्स हैं और इसके बजाय आपको यहाँ पर थिकनिंग ज़्यादा दिखाई देगी। तो ये रेडियल वॉल अगर आप बोलते हैं तो ये वाली वॉल है, और टेंजेंटियल वॉल बोलते हैं तो ऊपर वाली ये वाली वॉल या ये वाली वॉल सेल की टेंजेंटियल वॉल कहलाती है। तो लैमि लैमिलर Collenchyma के अंदर टेंजेंटियल वॉल में थिकनिंग बहुत ज़्यादा होती है in comparison to radial walls, और इसके कारण, इस तरह की थिकनिंग के कारण आप देखेंगे कि जो सेल्स होते हैं वह ऐसे लगते, ऐसे प्रतीत होते हैं जैसे कि रोज़ में प्रेजेंट हों। आप देख रहे हैं ये पूरा ऐसे लग रहा है जैसे ये रोज़ हैं, ये रोज़ के अंदर प्रेजेंट हैं सेल्स। अब आते हैं हम तीसरा जो इसमें था हमारा, उसका नाम है लेक्यूनर Collenchyma. जैसा कि नाम से ही यहाँ पर पता चल रहा है कि लेक्यूना, लेक्यूना का मतलब होता है गैप या स्पेस कहीं पे। तो यहाँ पर जो थिकनिंग पाई जाती है, थिकनिंग यहाँ पर भी आप देख रहे हैं थिकनिंग पाई जाती है, लेकिन जो थिकनिंग है उसके डिपोजिशन के बाद भी जहाँ पर सेल मिलते हैं, जैसे मान लीजिए चार सेल मिल रहे हैं, तो वहाँ पर जो गैप है, जो इंटरसेलुलर स्पेस है, वह अभी भी मौजूद है, उसको आप अभी भी देख सकते हैं। देखिए आप, जैसे कि ये है आपका, ये बीच में आप इंटरसेलुलर स्पेस देख रहे हैं, यहाँ देख रहे हैं, जबकि आप देखिए कि सेल्स के चारों तरफ भी आपको थिकनिंग नज़र आ रही है, डार्क डार्क पोर्शन आपको नज़र आ रहा है, लेकिन वो डार्क पोर्शन नज़र आ रहा है वह थिकनिंग है, ये थिकनिंग है, लेकिन थिकनिंग के बावजूद यहाँ पर इंटरसेलुलर स्पेस मौजूद होता है। तो इसको हम कहते हैं लेक्यूनर Collenchyma. तो तीन प्रकार हमने पढ़े, angular collenchyma, lamellar collenchyma and lacunar collenchyma. Angular से बात समझ में आ रही है एंगल्स पे, तो जितने भी जो भी सेल का अगर मान लीजिए पॉलीगोनल शेप है, हेक्सागोनल शेप है, या किसी भी प्रकार का जो शेप है, उन उसमें जो कॉर्नर्स बनते हैं उन कॉर्नर्स के ऊपर वहाँ पर थिकनिंग दिखाई देती है। और अगर कॉर्नर्स आपको नहीं भी दिखाई दे रहे, रेडिय मान लीजिए राउंड स्ट्रक्चर है, ओवल स्ट्रक्चर है सेल का, तो उस सेल के चारों तरफ आपको ज़्यादा थिकनिंग दिखाई देगी और कुछ एजेस के ऊपर, कुछ किनारों पे आपको थिकनिंग In comparison to other walls आपको ज़्यादा दिखाई देती है, इसीलिए उसका नाम एंगुलर Collenchyma है। दूसरा हमने पढ़ा था लैमिलर। लैमिलर से मतलब होता है लैमिला या लेयर से मतलब होता है, तो वहाँ पर आप देखेंगे लेयर्स जैसी फॉर्म हो गई हैं और लेयर्स फॉर्म होने के कारण, बड़ी थिक लेयर्स फॉर्म होने के कारण वो सेल्स ऐसे प्रतीत होते हैं जैसे रोज़ के अंदर अरेंज्ड हैं। तीसरा हमने देखा लेक्यूनर Collenchyma. लेक्यूना से मतलब होता है गैप। तो आप देख रहे हैं यहाँ पर कि जो सेल्स हैं उनके बीच का जो इंटरसेलुलर स्पेसेस है वह अभी भी यहाँ पर मौजूद है। थोड़ा पैरेन्काइमा से कंपेयर करें कम हो सकता है, लेकिन गैप अभी भी मौजूद है। थिकनिंग होने के बाद भी सेल्स जहाँ मीट करते हैं, जहाँ मिलते हैं चार सेल्स, वहाँ पर आपको गैप नज़र आएगा या स्पेस नज़र आएगी। इस प्रकार का जो Collenchyma अरेंजमेंट है इसको हम लेक्यूनर Collenchyma कहते हैं। एग्जाम्पल के तौर पर petioles of Salvia and Malva की उदाहरण हमने दिया। मालवा और साल्विया जो है इन प्लांट्स के पिटियोल में यह पाया जाता है। अब आते हैं हम, अब बात करते हैं फंक्शंस की कि फंक्शन क्या है Collenchyma के। जैसा कि आपको मैंने यहाँ पे बताया कि Collenchyma जो है वह कॉर्नर्स पे थिकनिंग ज़्यादा होने के कारण प्लांट को रिजिडिटी प्रोवाइड करता है। मतलब थोड़ा प्लांट जो है आप देखते हैं स्टेम जो है वह छोटा सा सीडलिंग पहले होता है, थोड़ा सॉफ्ट होता है, धीरे धीरे थोड़ी सी उसमें स्ट्रेंथ आती है, थोड़ा सा हार्ड हो जाता है और वो सीधा अप अपराइट ग्रो करता है। और अगर आप उसको थोड़ा सा भी हल्का सा भी मोड़ने की भी कोशिश करेंगे तो भी वो वापस सीधा हो जाता है। तो कहने का मतलब फ्लेक्सिबल है, प्लास्टिसिटी उसमें पाई जाती है और थोड़ी रिजिडिटी भी होती है ताकि वह स्ट्रेट रह सके, पूरा झुक नहीं जाता है वो, तो थोड़ा रिजिड भी होता है। तो ये जो कैरेक्टर्स हैं यह Collenchyma के प्रेजेंस के कारण, Collenchyma प्रेजेंट होने के कारण ही ये सब विशेषता प्लांट में आती है। दूसरा अगर हम देखते हैं कि क्लोरोप्लास्ट अगर कहीं पे Collenchyma में है तो आपको पता है कि क्लोरोप्लास्ट अगर होती, होता है कहीं पे भी तो फोटोसिंथेसिस की प्रक्रिया वहाँ पर हो सकती है। तो Collenchyma में भी अगर क्लोरोप्लास्ट होती है, होता है तो फोटोसिंथेसिस हो सकता है। अब अगर आप चित्र देखें यहाँ पे तो ये कॉमन मैंने आपको बताया था कि एंगुलर टाइप जो है वो बिल्कुल बहुत कॉमन टाइप है। तो यहाँ भी चित्र में आप देखिए सेल्स जो हैं इसके कॉर्नर्स बना के इस कॉर्नर्स पे आपको थिकनिंग बहुत सारी दिखाई दे रही है जहाँ पे सेल मीट करते हैं। जैसे अब ये ओवल ओवल स्ट्रक्चर है या राउंड स्ट्रक्चर है तो आप देखेंगे कि जहाँ पर सेल मिल रहे हैं, जिन एजेस में चार सेल जैसे मिल रहे हैं तो ये बीच का जो पोर्शन है ये पूरा थिकन्ड पोर्शन आपका कहलाएगा। तो जहाँ भी टच हो रही है वॉल दूसरे से तो वहाँ पर पोर्शन की थिकनिंग बढ़ जाएगी। तो एंगुलर टाइप जो है वो सबसे कॉमन है। जब भी हम चित्र बनाते हैं तो आप देखेंगे एंगुलर टाइप वाला ही Collenchyma हम ज़्यादातर बनाते हैं। तो अब इस वीडियो में हमने सारी चीज़ें Collenchyma के बारे में जो पढ़ी वह एक बार मैं आपको फिर से बता देती हूँ। Collenchyma एक तो क्या, कौन सा किस प्रकार का सेल होता है। Collenchyma सेल्स जो हैं वह लिविंग सेल्स हैं। सारे सेल्स एक्चुअली लिविंग नहीं होते, इसलिए हम यह चीज़ दोहराते भी हैं और ये बात इंपॉर्टेंट इसलिए भी है कि जैसे हमने पैरेन्काइमा पढ़ा था उसमें भी आपको बताया था कि सेल्स लिविंग होते हैं। हम थोड़ा सा कंपेयर भी करेंगे इसको पैरेन्काइमा से, लेकिन पहले इसको देख लेते हैं, समराइज़ कर लेते हैं कि संक्षिप्त में Collenchyma के बारे में हमने क्या पढ़ा। तो Collenchyma जो है, Collenchyma सेल्स लिविंग सेल्स हैं, वैक्यूलेटेड होते हैं, वैक्यूल्स इसमें पाए जाते हैं और प्रोटोप्लास्ट में आ, कई बार क्लोरोप्लास्ट भी इसमें पाया जाता है। सेल वॉल की बात करते हैं तो सेल वॉल जो है हेमी सेल्यूलोज, पैक्टिन, सेल्यूलोज की बनी हुई होती है। लिग्निन मटेरियल इसमें नहीं पाया जाता है। मोनोकॉट स्टेम और रूट के अंदर ये एब्सेंट होते हैं, नहीं पाए जाते, जबकि डायकॉट स्टेम के अंदर यह पूरी लेयर की तरह पाए जाते हैं और उस लेयर को हम हाइपोडर्मिस कहते हैं। आमतौर पे यह आपको स्टेम में, लीव्स में, फ्लोरल पार्ट्स में, फ्रूट्स में, सभी में आपको यह दिखाई देते हैं। प्रकार हमने पढ़े, तीन प्रकार हैं, angular, lacunar and lamellar. Angular मतलब कॉर्नर्स पे पाया जाना, लैमिलर मतलब लेयर की तरह फॉर्म हो जाना जिसमें कि रेडियल वॉल की थिकनिंग कम होती है बजाय कि टेंजेंटियल वॉल के। लैक्यूनर जिसमें कि जहाँ पर सेल्स मीट करते हैं, मिलते हैं, वहाँ पर स्पेस रह जाती है थिकनिंग के बावजूद भी, तो वह कहलाता है लैक्यूनर। फंक्शंस की अगर बात करते हैं तो फंक्शंस में मेन फंक्शन है इसका रिजिडिटी या स्ट्रेंथ प्रोवाइड करना प्लांट को, मैकेनिकल स्ट्रेंथ ये प्रोवाइड करता है प्लांट को। उसके अलावा इलास्टिसिटी, लचीलापन भी प्रोवाइड करता है। मतलब आपने अगर प्लांट को मोड़ा तो ऐसा नहीं होगा कि वो मोड़ते ही टूट गया, टूटता नहीं है। तो वह क्यों नहीं टूटता? क्योंकि वो लचीला है। लचीला किसके कारण है? क्योंकि उसमें Collenchyma मौजूद होता है, इसलिए। तीसरा पॉइंट है कि फोटोसिंथेसिस ही कर सकता है अगर इसमें क्लोरोप्लास्ट मौजूद होता है। तो ये हमने सारी विशेषताएँ Collenchyma की पढ़ ली। मेन विशेषता यही है कि थिकनिंग का पाया जाना। तो अगर हम इसको पैरेन्काइमा से कंपेयर करते हैं, जो कि हमने पिछले वीडियो में पढ़ा था, तो पैरेन्काइमा में आप देखेंगे सेल वहाँ भी लिविंग होता है, वैक्यूलेटेड होता है, प्रोटोप्लास्ट पाया जाता है। तो क्या चीज़ इसको अलग करती है पैरेन्काइमा को Collenchyma से? यही चीज़ अलग करती है कि वॉल जो है वहाँ पे सेल्यूलोज की बनी हुई होती है और थिन वॉल्ड स्ट्रक्चर है वह, उसकी वॉल बहुत पतली है, जबकि Collenchyma में वॉल थिक भी है और दूसरा जो थिकनिंग पाई जाती है वह अनइवन है, एक जैसी थिकनिंग चारों तरफ सेल के नहीं पाई जाती है। यही सबसे बड़ी विशेषता है। दूसरा पॉइंट आता है कि वह एक तरीके से स्टोरेज टिश्यू आप उसको मान सकते हो, जैसे कि फूड मटेरियल वहाँ पे स्टोर हो सकता है। और दूसरा ग्राउंड टिश्यू की तरह उसको माना जाता है। जैसे ग्राउंड टिश्यू से मतलब है कि पूरा कॉर्टेक्स आप देखेंगे कि पैरेन्काइमा का बना हुआ है, पिथ जो है वह आपका पैरेन्काइमा का बना हुआ है, जबकि Collenchyma जो है बेसिकली कुछ पार्ट्स में ही मौजूद होता है। और जैसा कि हमने यहाँ एग्जाम्पल आपको बताया कि डाइकॉट स्टेम में अगर आप देखेंगे तो वह हाइपोडर्मिस बनाता है। तो यह कुछ पॉइंट्स हैं जिसमें कि हम देख सकते हैं कि पैरेन्काइमा से किस प्रकार से समानता दिखाता है और किस प्रकार से यहाँ पर कुछ डिफरेंसेस भी हैं जो कि इसको अलग करते हैं पैरेन्काइमा से, जो कि इसकी विशेषता है। और विशेषता वही है क्या, अनइवन थिकनिंग। Thank you. आशा करती हूँ आपको यह सब जो मैं पढ़ा रही हूँ समझ में आ रहा होगा। हम बहुत नज़दीक हैं फर्स्ट यूनिट कंप्लीट करने के, और मैं चाहूँगी कि आप सभी स्टूडेंट्स जो हैं, सभी विद्यार्थी इन वीडियोस को देखें, इनसे लाभान्वित होएं और इसको चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि मुझे भी पता चले कि आपके पास नोटिफिकेशन पहुंच रहा है, आप वीडियोस देख रहे हैं। और कोई भी आपको डाउट होता है, मन में कोई प्रश्न आता है, तो आप वीडियो में नीचे जो कमेंट बॉक्स बना हुआ है उसमें मुझे लिखकर प्रश्न पूछ सकते हैं, मैं उसका उत्तर आपको ज़रूर दूंगी। धन्यवाद।